अगर आप भी सैमसंग का फ़ोन इस्तेमाल करते हो और आपके फ़ोन में call barring चालू है और आप इसको बंद करना चाहते हो, शायद आपको पता हो कि अगर हम इसे चालू कर देते हैं तो हमारे फ़ोन पे कॉल आता नहीं है और जाता भी नहीं है, तो उसको बंद कैसे करा जाए, आइए आज की इस वीडियो में हम आपको बताते हैं। सिंपल तरीका है, यहाँ पे आपको सबसे पहले अपना डायलर पैड ओपन करना है, जहाँ से आप किसी को कॉल करते हैं यानी नंबर मिलाते हैं। यहाँ पे आपको ऊपर की तरफ तीन डॉट मिल जाएंगे, इसको देख लीजिए और क्लिक करके आपको यहाँ पे मिलेगा सेटिंग्स, इसको ओपन कर लीजिए। यहाँ पे आपके पास कई सारे ऑप्शन आ जाएंगे, तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा कॉल सेटिंग्स या call barring, उसे देख लीजिए। पर अगर आपका मोबाइल नया है, लेटेस्ट है, तो यहाँ पे आपको मिलेगा सप्लीमेंट्री सर्विस, इसको देखकर ओपन कर लीजिए। थोड़ा सा आपको वेट करना है यहाँ, और यहाँ पे आपको मिल जाएगा call barring, तो इसे चालू करें और यहाँ पे वॉइस कॉल पे क्लिक करें सबसे पहले। और यहाँ पे अगर आपकी call barring चालू है तो आप इसे आसानी से यहाँ से बंद कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप इसे बंद कर सकते हैं, पर अगर बंद करेंगे अगर आपका चालू है तो, तो यहाँ पे आपसे आपका पासवर्ड पूछ सकता है, तो अपना पासवर्ड एंटर कर दीजिए। पर अगर आपको पासवर्ड नहीं पता है तो आपको अपना फ़ोन रीसेट करना पड़ सकता है। तो यहाँ पे आप इसे चालू करें या बंद, तो एक बार पासवर्ड तो पूछता ही है। तो शायद आपको समझ में आया होगा और ऐसा आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपको यहाँ पे call barring नहीं मिल रहा है तो आप इसे सेटिंग में एक बार सर्च कर लीजिए। यहाँ पे सर्च करें और यहाँ पे लिखे call barring और यहाँ पे आ जाएगा। शायद आपको समझ में आया हो। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी और नए वीडियो में।